नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका विश्वामित्र ऑनलाइन एजुकेशन में। आज के वीडियो में हम देखने वाले हैं स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 पर आधारित वस्तुनिष्ठ प्रश्न। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन, स्वच्छ भारत मिशन कब से प्रारंभ किया गया? स्वच्छ भारत मिशन कब से प्रारंभ किया गया? 5 सितंबर 2014, 2 अक्टूबर 2014, 5 सितंबर 2015 या 2 अक्टूबर 2015। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, 2 अक्टूबर 2014। स्वच्छ भारत मिशन 2 अक्टूबर 2014 से प्रारंभ किया गया। Swachh Survekshan 2019 भारत सरकार के किस मंत्रालय द्वारा करवाया गया है? Swachh Survekshan 2019 भारत सरकार के किस मंत्रालय द्वारा करवाया गया है? आवास एवं ग्रामीण विकास मंत्रालय, आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय, पंचायत एवं ग्रामीण विकास मंत्रालय या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, आवास एवं शहरी विकास मंत्रालय। वर्तमान में केंद्रीय मंत्रिमंडल में आवास एवं शहरी विकास मंत्री कौन है? उमा भारती, रविशंकर प्रसाद, सुरेश प्रभु या हरदीप एस पुरी। तो इसका जो सही आंसर है वो है option D, Hardeep S Puri. Swachh Survekshan 2018 में भारत के कितने शहरों को शामिल किया गया था? Swachh Survekshan 2018 की बात कर रहे हैं। 4034, 4203, 4073 या 4087। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी, 4203। Swachh Survekshan 2018 में भारत के 4203 शहरों को शामिल किया गया था। और स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 में भारत के कितने शहरों को शामिल किया गया है? तो इसका जो आंसर है वो है 4237। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। Swachh Survekshan 2019 कितने दिनों में किया गया है? 28, 45, 50 या 55। तो स्वच्छ सर्वेक्षण 2019 28 दिनों में किया गया है। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में लगभग कितने लोगों से फीडबैक लिया गया है? स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में लगभग कितने लोगों से फीडबैक लिया गया है? 60 लाख, 62 लाख, 64 लाख या 48 लाख? तो 68 लाख। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी, 64 लाख। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में लगातार तीसरी बार प्रथम स्थान प्राप्त करने वाला शहर कौन सा है? स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में लगातार तीसरी बार प्रथम स्थान प्राप्त करने वाला शहर कौन सा है? इंदौर, भोपाल, चंडीगढ़ या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए, इंदौर, जो कि स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में लगातार तीसरी बार प्रथम स्थान प्राप्त करने वाला शहर बन गया है।
स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में दूसरा स्थान प्राप्त करने वाला शहर कौन सा है? स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में दूसरा स्थान प्राप्त करने वाला शहर निम्न में से कौन सा है? इंदौर, अंबिकापुर, मैसूर या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी अंबिकापुर, जो कि दूसरे स्थान पर है। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में तीसरा स्थान प्राप्त करने वाला जो शहर है वो कौन सा है? इंदौर, अंबिकापुर, मैसूर या उपरोक्त सभी। तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन सी मैसूर, जो कि तीसरा स्थान प्राप्त करने वाला शहर बना है। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य किसे चुना गया है? स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला राज्य किसे चुना गया है? छत्तीसगढ़, झारखंड, महाराष्ट्र या उपरोक्त सभी। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए छत्तीसगढ़, जो कि प्रथम स्थान पर है। और स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में जो दूसरा राज्य है सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला वो कौन सा है? तो इसका जो आंसर है वो है झारखंड। और तीसरा जो राज्य है वो है महाराष्ट्र। तो इसका जो आंसर होगा वो होगा महाराष्ट्र। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में सर्वश्रेष्ठ प्रदर्शन करने वाला तीसरा राज्य है महाराष्ट्र और दूसरा राज्य है झारखंड और प्रथम जो राज्य है वो है छत्तीसगढ़। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में 10 लाख से अधिक आबादी में गुजरात का वह कौन सा शहर सबसे स्वच्छ होने वाले शहरों में प्रथम स्थान पर है? गांधीनगर, अहमदाबाद, सूरत या राजकोट। तो वह कौन सा शहर है? तो इसका जो आंसर है वो है ऑप्शन बी अहमदाबाद। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में सबसे स्वच्छ मध्यम आबादी तीन लाख से दस लाख की आबादी वाला कौन सा शहर सबसे स्वच्छ होने वाले शहरों में प्रथम स्थान पर है? रायसेन, गुना, उज्जैन या राजगढ़। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी उज्जैन। उज्जैन प्रथम स्थान पर है। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में सबसे स्वच्छ छोटा शहर जो कि तीन लाख से कम आबादी वाला है वो कौन सा है जो प्रथम स्थान पर है? रायसेन, कानपुर, उज्जैन या एनडीएमसी दिल्ली। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी एनडीएमसी दिल्ली। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में देश में सबसे अधिक स्वच्छ राजधानी किसे घोषित किया गया है? स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में देश में सबसे स्वच्छ राजधानी किसे घोषित किया गया है? भोपाल, लखनऊ, मुंबई या हैदराबाद। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन है भोपाल। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में सबसे स्वच्छ कैंटोनमेंट में प्रथम स्थान प्राप्त किसने किया है? Sagar cantt, Delhi cantt, Kanpur cantt या जबलपुर कैंट। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी दिल्ली कैंट।
स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में सबसे स्वच्छ गंगा टाउन में प्रथम स्थान पर किसे घोषित किया गया है? राजमहल झारखंड, साहिबगंज झारखंड, गोचर उत्तराखंड या जबलपुर कैंट। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन सी गोचर उत्तराखंड, जो कि स्वच्छ गंगा टाउन में प्रथम स्थान पर है। और स्वच्छ गंगा टाउन में दूसरे स्थान पर जो है वो कौन है, तो इसको देखते हैं, वो है ऑप्शन ए राजमहल झारखंड। और तृतीय स्थान जिसने पाया है वो है साहिबगंज झारखंड। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में सबसे स्वच्छ गंगा टाउन में तीसरे स्थान पर जो है वो है साहिबगंज झारखंड। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में उत्तर भारत का सबसे स्वच्छ शहर किसे चुना गया है? स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में उत्तर भारत का सबसे स्वच्छ शहर किसे चुना गया है? नवा शहर पंजाब, मोहम्मदी उत्तर प्रदेश, नदीगांव उत्तर प्रदेश या शिमला। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन ए नवा शहर पंजाब, जो कि उत्तर भारत का सबसे स्वच्छ शहर चुना गया है। पूर्व भारत के किस शहर को प्रथम स्थान पर स्वच्छ शहर चुना गया है? पूर्व भारत के किस शहर को प्रथम स्थान पर सबसे स्वच्छ शहर चुना गया है? इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, नरहरपुर छत्तीसगढ़, विश्रामपुर छत्तीसगढ़ या जशपुर छत्तीसगढ़। तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी नरहरपुर छत्तीसगढ़, जो कि पूर्व भारत का प्रथम स्थान पर स्वच्छ शहर है। पूर्व भारत का वह कौन सा शहर है जो दूसरे स्थान पर स्वच्छ शहर चुना गया है? इलाहाबाद उत्तर प्रदेश, नरहरपुर छत्तीसगढ़, विश्रामपुर छत्तीसगढ़ या जशपुर छत्तीसगढ़। तो इसका जो सही आंसर है वो है विश्रामपुर छत्तीसगढ़, इसे दूसरा स्थान प्राप्त हुआ है। और पूर्व भारत का जो तीसरे स्थान पर स्वच्छ शहर चुना गया है वो है जशपुर छत्तीसगढ़। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। तो स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में पूर्व भारत के जो तीसरे स्थान पर शहर है वो है जशपुर छत्तीसगढ़। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में पश्चिम भारत के किस शहर को प्रथम स्थान पर स्वच्छ शहर चुना गया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है कराड़ महाराष्ट्र। दक्षिण भारत के किस शहर को प्रथम स्थान पर स्वच्छ शहर चुना गया है? दक्षिण भारत में जो है वो है पेरिया पतना कर्नाटक, जिसे प्रथम स्थान पर स्वच्छ शहर चुना गया है दक्षिण भारत का। स्वच्छता सर्वेक्षण में उत्तर पूर्व भारत का सबसे स्वच्छ शहर किसे चुना गया है? स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में उत्तर पूर्व भारत का सबसे स्वच्छ शहर किसे चुना गया है? थोबल मणिपुर, कांगकिंग मणिपुर, त्रिपुरा या इनमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर है वो है थोबल मणिपुर, जिसे कि उत्तर पूर्व भारत का सबसे शहर स्वच्छ शहर चुना गया है।
स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट में सर्वश्रेष्ठ शहर किसे चुना गया है? चंडीगढ़, नागपुर, सूरत या रायपुर? तो इसका जो सही आंसर है वो है option C Surat. Option C इसका सही आंसर होगा। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में इवो इनोवेशन ऑफ और बेस्ट प्रैक्टिस में सर्वश्रेष्ठ शहर किसे चुना गया है? स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में इनोवेशन और बेस्ट प्रैक्टिस में सर्वश्रेष्ठ शहर किसे चुना गया है? चंडीगढ़, जबलपुर, ग्रेटर मुंबई या रायपुर? तो इसका जो सही आंसर है वो है जबलपुर। ऑप्शन बी इसका सही आंसर होगा। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में 10 लाख से अधिक आबादी वाले छत्तीसगढ़ का कौन सा जिला सबसे तेजी से स्वच्छ होने वाला शहर में पहला स्थान प्राप्त किया है? कानपुर, इलाहाबाद, रायपुर या अलीगढ़? तो इसका जो सही आंसर है वो है रायपुर। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में किस शहर को best city in citizen feedback के लिए अवार्ड दिया गया है? स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 में किस शहर को best city in citizen feedback के लिए अवार्ड दिया गया है? अहमदाबाद, नवी मुंबई, सूरत या दिल्ली? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन बी नवी मुंबई। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 के तहत मध्य प्रदेश को कुल कितने पुरस्कार मिले हैं? 12, 19, 22 या 28? तो मध्य प्रदेश को कुल कितने पुरस्कार मिले हैं? तो उसका जो आंसर है वो है ऑप्शन बी 19, 19 पुरस्कार मिले हैं। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 के तहत कुल कितनी कैटेगरी में पुरस्कार दिए गए हैं? 45, 55, 62 या 70? तो इसका जो सही आंसर है वो है ऑप्शन डी 70। स्वच्छता सर्वेक्षण 2019 के तहत कुल 70 कैटेगरी में पुरस्कार दिए गए हैं। तो इसी प्रकार के और भी वीडियो अगर आप प्राप्त करना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और लाइक कीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पर ज़रूर क्लिक करें, ताकि जैसे ही हम कोई सा नया वीडियो अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो सके। धन्यवाद।